हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है DISPLAYSURFACE.DLL was not found या is missing का एरर आता है तो उसको कैसे फिक्स करते हैं विंडो 10, 8, 7 के अंदर, वो देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको अपने केस में एक एप्लीकेशन ओपन करके दिखाता हूँ, एडोब प्रीमियर प्रो CC 2019। आप देख रहे हैं, ओपन करते हैं इस टाइप का एरर आता है, DISPLAYSURFACE.DLL was not found. ऐसे ही आपके केस में भी आता होगा जब कभी भी आप कोई भी एप्लीकेशन एडोब का ओपन करने की कोशिश करते होंगे तो इस तरह का एरर आप फेस करते होंगे। तो इस एरर को कैसे फिक्स करते हैं वो आपको बताऊंगा। आप खुद से भी इस तरह का एरर फिक्स कर सकते हैं 100%, चाहे विंडो 10 हो, 8 हो, 7 हो, चाहे एडोब का कोई भी पैकेज हो, CC 2020 हो या CC 2019 हो या एडोब 2020 हो या 19 हो, यानी एडोब का कोई भी सॉफ्टवेयर हो, तो इस तरह का एरर आता है तो आप खुद से फिक्स कर सकते हैं। चलिए अभी शुरू करते हैं। मैं इस एरर को बंद कर देता हूं। आप इस एरर को कैसे फिक्स करते हैं वो मैं बताता हूं। इस एरर को फिक्स करने के लिए आपको क्या करना है, अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है DISPLAYSURFACE.DLL और इंटर कर देना है। इंटर करते हैं ये आप देख रहे हैं यहाँ पे लिंक आ जाएगा। फर्स्ट या सेकंड ऑप्शन पे इस टाइप का एक लिंक दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये पेज ओपन हो जाएगा। बाकी ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, या तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक को कॉपी कीजिएगा, अपने ब्राउजर के URL में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके नीचे आइएगा। नीचे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे दो चीज दिखेगा, एक 2020 के लिए मिलेगा, एक 19 के लिए मिलेगा, यानी 2019। चाहे एडोब ऑडिशन हो या प्रीमियर प्रो हो, चाहे आफ्टर इफेक्ट हो, इसके लिए आप घबराइएगा मत। यदि आपका पैकेज CC 2019 हो या एडोब मास्टर 2019 हो तो उसके लिए आपको यहाँ से डाउनलोड करना है। यदि आपका एडोब मास्टर 2020 हो या एडोब मास्टर CC 2020 हो, यदि आपका पैकेज 2020 से होगा, चाहे कोई भी सॉफ्टवेयर हो, प्रीमियर हो, आफ्टर इफेक्ट हो, ऑडिशन हो, जो भी हो, उसके लिए आपको यहाँ से डाउनलोड करना है DLL। यदि आपका 19 का सॉफ्टवेयर है एडोब का कोई भी, तो उसके लिए आपको यहाँ से डाउनलोड करना है, चाहे आफ्टर इफेक्ट हो, प्रीमियर प्रो हो, जो भी हो। आप यहाँ पे मत घबराइएगा कि यहाँ पे लिखा हुआ है ऑडिशन तो केवल ऑडिशन में काम करेगा, नहीं, ये DLL file सारे एडोब में काम करेगा जो 2019 का होगा, चाहे CC हो चाहे नॉर्मल हो। ऐसे ही इस केस में भी सारा काम करेगा, चाहे 2020 का, चाहे वो नॉर्मल हो चाहे CC हो। यहाँ पे आप ये मत देखिएगा कि प्रीमियर प्रो लिखा हुआ है तो केवल प्रीमियर प्रो में काम करेगा, ये सारे DLL एक ही होते हैं और सारे जगह काम करेगा। आफ्टर इफेक्ट में भी काम करेगा, प्रीमियर प्रो में भी काम करेगा, ऑडिशन में भी काम करेगा, CC के अंदर भी काम करेगा 2020 में, और नॉर्मल 2020 में भी काम करेगा। तो आपको यहाँ पे 2020 देखना है और 2019 देखना है। आपको यहाँ से आपको क्या करना है, DLL download कर लेना है। मेरे केस में क्या है, 2019 है, इसलिए 2019 ही डाउनलोड करके आपको दिखाऊंगा। तो मैं अपने केस में यहाँ से डाउनलोड करूंगा। यदि आपका 2020 का होगा तो आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही ये पेज ओपन हो जाएगा। 5 सेकंड आप वेट कीजिएगा। 5 सेकंड वेट करते हैं ऑटोमेटिक ये डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आपको क्या करना है, इस तरह का जिप फाइल आ जाएगा। इसको आपको क्या करना है, एक्सट्रैक्ट कर लेना है। मैं चलिए 7 जिप से इसको एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ।
आप देख रहे हैं एक्सट्रैक्ट होने के बाद इसी तरह का एक फोल्डर आ जाएगा। इस फोल्डर को आप ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख रहे हैं एक DLL file है, इसको आपको क्या करना है, कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, my computer open कर लेना है। इसके बाद आपको C drive के अंदर जाना है। C drive के अंदर जाने के बाद मेरे केस में 64 बिट का, इसलिए मैं प्रोग्राम फाइल के अंदर जाता हूँ। प्रोग्राम फाइल के अंदर जाने के बाद यहाँ पे आप देखिएगा एडोब का फोल्डर होगा, इसके अंदर जाना है। इसके अंदर जाने के बाद यहाँ पे आप देख लीजिएगा आपका जिस भी एप्लीकेशन के अंदर एरर आ रहा है, मान लीजिए आपको एरर आता है आफ्टर इफेक्ट के अंदर, तो आपको आफ्टर इफेक्ट के अंदर जाके उसको पेस्ट करना है। ऐसे ऑडिशन में एरर आता है तो आपको ऑडिशन में जाके सेम DLL को पेस्ट कर देना है। मेरे केस में प्रीमियर प्रो में आता है, इसलिए आपको प्रीमियर प्रो के अंदर जाके इसको एरर को फिक्स करके दिखाता हूँ। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, एडोब प्रीमियर प्रो के अंदर जाऊंगा। यहाँ आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आके इसको पेस्ट कर देना है। यहाँ पे इसको कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करते हैं आप देख रहे हैं यहाँ पे पेस्ट हो चुका है। अभी हम देखते हैं कि जो एरर आया था वो एरर फिक्स हुआ या नहीं। इसके लिए क्या करेंगे, एडोब प्रीमियर एप्लीकेशन ओपन करूंगा दोबारा। आप देख रहे हैं इस पे क्लिक कर दिया। क्लिक करते हैं आप देख रहे हैं नॉर्मल ओपन हो चुका है विदाउट कोई एरर। इस तरह से आप कोई भी एप्लीकेशन एडोब से रिलेटेड हो और DISPLAYSURFACE.DLL से रिलेटेड हो तो आप खुद से फिक्स कर सकते हैं। मेरे केस में एडोब प्रीमियर प्रो CC था, इसलिए आपको एडोब प्रीमियर प्रो CC 2019 करके दिखाया। इस तरह से आप फिक्स कर लीजिएगा। यही आज का हमारा टॉपिक था, आपको करके दिखा दिया। फिर भी आपको कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपको जरूर हेल्प करूंगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.